मार्वल स्टूडियो अब इसे लेकर अगले साल दिसंबर तक हर महीने कंटेंट आपके लिए लेकर आने वाला है, जिनमें मार्वल टेलीविज़न के मार्वल एनिमेशन और मार्वल स्टूडियो के प्रोजेक्ट्स हैं। मार्वल ने Daredevil के इस पूरे लुक अहेड फुटेज में सबसे ज़्यादा हमें Daredevil Born Again के शॉट्स दिखाए हैं। Daredevil Born Again को लेकर पिछले साल के एंड में बहुत कुछ हुआ। ओरिजिन प्लान किए गए पीजी सीरीज़ के क्रिएटिव ओवरहॉल में बहुत हद तक चेंज कर दिया गया और उसे ले आए वापस नेटफ्लिक्स मार्वल के लेवल पर, जहाँ पहले अट्ठारह एपिसोड दिखाए जाने वाले थे, वहीं एपिसोड के नंबर भी घट गए। मार्च दो हज़ार पच्चीस में आने वाले सीज़न वन में अब नौ एपिसोड होंगे, जहाँ इसका सीज़न टू भी आएगा। यहाँ जो फुटेज हमें दिखे, वहाँ हमें सीरीज़ के विलन म्यूज की भी शक्ल दिखी। यहाँ विसेंटी एनाफियो के विल्सन फिस्क वेनेसा के साथ सेलिब्रेट कर रहे हैं, जिस पेंटिंग को Kingpin Netflix Daredevil series के दौरान निहारता था, उस पर खून के धब्बे हैं और Daredevil का बियर्डेड लुक बहुत ही बैडएस लग रहा है। विल्सन फिस्क यानी किंग पिन इस बार मेयर के इलेक्शन के लिए खड़ा होगा। इसका हिंट एको सीरीज़ के पोस्ट क्रेडिट सीन में दिया गया था। कॉमिक्स में Daredevil volume five issue twenty eight में जब Daredevil कहीं और बिज़ी था, तब किंग पिन अपने रिसोर्सेज यूज़ करके कुछ धांधली करके न्यूयॉर्क का मेयर बन जाता है, जहां वो शहर के लोगों को प्रॉमिस करता है कि शहर में विजिलेंटीज को खत्म कर देगा, जिनमें Daredevil के साथ साथ लूक केज, पनिश, स्पाइडरमैन का भी नाम सामने आता है। अभी ये फुटेज सामने आई है, इसमें भी पनिशर पर अटैक हो रहा है किसी फोर्स के द्वारा, जहां Daredevil आता है उसे बचाने। यहाँ इन फुटेज के बीच हमें Daredevil का बटन दिख रहा है, उसका क्लासिक जंप भी दिख रहा है, जो हम कॉमिक्स में देखते आए हैं। हम उसे मिस मार्वल यानी कमाला खान के पिता के साथ भी देख सकते हैं और वो यहाँ आगे किसी मास विजिलेंटी से निपट रहा है। ये सीरीज बहुत औसम होने वाली है। इसने अपनी फिल्मिंग और प्रोडक्शन के दौरान बहुत उतार चढ़ाव झेले हैं, पर क्रिएटिव ओवरहॉल में जो टीम जुड़ी है उनमें शामिल है मून नाइट पर काम करने वाले लोकी सीजन टू पर काम करने वाले प्लस ओरिजिनल गैंग फॉगी और कैरन पेज के कैरेक्टर्स को भी इसी क्रिएटिव ओवरहॉल के बाद जोड़ा गया, जिसके बाद इस बात की गारंटी लग रही है कि ये लोग वापस वही नेटफ्लिक्स मार्वल का मजा लेकर आएंगे। Daredevil Born Again मार्च से लेकर अप्रैल तक चलेगा, फिर मई में हमारे सामने आएगा थंडरबोल्ट्स और उसके बाद मिलेंगे जून में आयरन हार्ट से। आप इस सीरीज के लिए कितना एक्साइटेड हैं कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।